Welcome back to another deal वाला वीडियो। सेल चल रही है और डील वाली वीडियो चैनल पर धड़ाधड़ आ रही है। इतने सारे लैपटॉप्स की वीडियो भी हमने रिसेंटली डाली और पूरे साल हमने स्नैपड्रैगन के इतने सारे लैपटॉप्स रिव्यू करे। मेरे को कमेंट मिले, भैया स्नैपड्रैगन वाले लैपटॉप की डील वील कुछ बता दो, कुछ है ऐसा। तुमने कुछ पूछा और हम ना ले गए, ऐसा हो सकता है। तो इस वीडियो में हम जितने भी स्नैपड्रैगन एक्स एंड एक स्नैपड्रैगन एक्स प्लस वाला लैपटॉप भी है उन पर हम बात करेंगे, because Snapdragon x elite यार बहुत महंगे हो जाते हैं एंड स्नैपड्रैगन एक्स सीरीज इनकी बहुत ज्यादा पॉपुलर रही है। हमने कितने सारे स्नैपड्रैगन एक्स वाले लैपटॉप रिव्यू भी करे और उस पर क्या बढ़िया रिस्पॉन्स तुमने दिया। तो भाई एक डील वाली वीडियो तो बनती है क्योंकि डिस्काउंट मिल रहा है बहुत तगड़ा। एंड मॉडल्स पे बढ़ने से पहले फीचर सुन लो। स्नैपड्रैगन लैपटॉप्स हैं किन लोगों के लिए, किन को लेने चाहिए। तो अगर आप एक वर्किंग प्रोफेशनल हो और एक स्टूडेंट हो और आपको डे टू डे पर्पस के लिए अच्छा बैटरी बैकअप वाला पावर एफिशिएंट लैपटॉप चाहिए तो आप स्नैपड्रैगन एक्स वाले लैपटॉप चेक कर सकते हो। एंड उसके ऊपर ये लैपटॉप 1.5 केजीज के आसपास आते हैं। हाँ, कोई 16 इंचेस वाला होगा तो 1.7 तक पहुंच सकता है। थिन एंड लाइट कैटेगरी वाले लैपटॉप होते हैं, टाइप सी चार्जिंग वाले होते हैं, किसी भी पीडी चार्जर से भी आप इनको चार्ज कर सकते हो। एंड द बेस्ट पार्ट, अगर आप बैटरी पे यूज करो या चार्जिंग पे यूज करो, ये आपको सेम ही परफॉर्मेंस देते हैं। जैसे हमने स्नैपड्रैगन एक्स वाले लैपटॉप इतने टेस्ट भी करे, सिनेबेंच आर ट्वेंटी थ्री का जैसे हमने बेंचमार्क निकाला, गीकबेंच सिक्स हो गया, प्यूजेट बेंच फॉर फोटोशॉप हो गया, देखो बिल्कुल ही सिमिलर परफॉर्मेंस निकल के आती है चार्जिंग एंड बैटरी पे। और जैसे कि स्टूडेंट्स एंड वर्किंग प्रोफेशनल्स मैंने बोला, तो सभी लैपटॉप्स के अंदर आपको एमएस ऑफिस भी मिलता है और सब में बैटरी बैकअप तो बढ़िया मिल ही जाता है बिकॉज पावर एफिशिएंट बहुत है। सारे के सारे स्नैपड्रैगन वाले लैपटॉप्स 45 टॉप्स एनपीयू के साथ आते हैं, जिससे ये कोपायलट प्लस सर्टिफाइड हो जाते हैं। अब जब कोपायलट प्लस की सर्टिफिकेशन हो गई तो भाई आपके लैपटॉप के अंदर बहुत सारी एआई वाली चीजें आ जाती हैं, जैसे कि क्लिक टू डू हो गया, जैसे स्मार्टफोन का सर्कल टू सर्च होता है ना, ऐसी लैपटॉप का विंडोज बटन प्रेस करके रखो, एक डॉट टाइप आ जाता है, इंस्टेंटली एक्शन ले सकते हो like copying, summarising text and images directly from your screen. और रिकॉल फीचर भी आ गया है। बेसिकली जो आप लैपटॉप यूज कर रहे हो उसके ओवर टाइम ये स्क्रीनशॉट्स वगैरह लेता है और कोई भी ऐसी चीज आपके दिमाग में आती है, मान लो कोई आप शॉपिंग कर रहे थे, कोई प्रोडक्ट ऐसा है और आपको समझ नहीं आ रहा वो देखा कहां था, तो आप सर्च कर सकते हो, तो आपको पता रहेगा कौन सी चीज आपने कब सर्व करी है। ये बहुत लोगों के लिए बढ़िया है, बहुत लोगों के लिए I hope you got the point. और कोपायलट प्लस लैपटॉप्स का जो विंडोज सर्च है ना, वो काफी ज्यादा एडवांस्ड काम करता है। उसको आप नॉर्मली कोई प्रॉम्प्ट भी देते हो ना तो उसके हिसाब से रिजल्ट्स आते हैं। मान लो आपके आईज में स्ट्रेन हो रहा है तो कहता है डार्क मोड लगा लो, मतलब डिस्क्रिप्टिव लैंग्वेज में भी आप लिख सकते हो टू फाइंड बेटर रिजल्ट्स। और को क्रिएटर विद पेंट, जिसमें आप कोई भी अनफिनिश्ड आर्ट बनाओ उसको एकदम फाइन स्केच में आप बनवा सकते हो। You can also make stickers और बाकी और भी ऑप्शन है like generative erase, generative fill, image generation भी आप करवा सकते हो। उसके लिए वैसे ऑफिस 365 का प्लान अलग से लगता है। और लाइव कैप्शंस भी, जो इनिशियली अच्छा काम नहीं कर रहा था लेकिन अब काफी इंप्रूव हो गया। 21 लैंग्वेजेस का सपोर्ट है। इंग्लिश वाला कंटेंट देखते हो तो, तो बढ़िया दिखाता ही है लाइव कैप्शंस वगैरह, लेकिन जैसे मैं अपना कंटेंट वगैरह भी देख रहा था तो उसके भी कैप्शंस वगैरह काफी बढ़िया आने लगे हैं। और विंडोज स्टूडियो इफेक्ट्स आपको एक्स्ट्रा मिलते हैं उन कोपायलट प्लस सर्टिफाइड लैपटॉप, जैसे portrait light, portrait blur, standard blur, creative filters आपको मिल जाएंगे। इसके अंदर अलग अलग ऑप्शन है, automatic framing and eye contact तो आपको मिल ही जाएगा। और इसमें से बहुत सारे एआई वाले फीचर्स लोकली आपके लैपटॉप पे रन होते हैं because it has a 45 tops वाला एनपीयू। एनपीयू जो है आपका एआई टास्क को हैंडल करता है बहुत ही पावर एफिशिएंसी के साथ, यानी कि सीपीयू पे बार बार लोड नहीं आता और आपको बेटर बैटरी बैकअप मिलता है। और हाँ, ऐप्स कंपैटिबिलिटी के बारे में लोगों के माइंड में बहुत सवाल है कि भाई स्नैपड्रैगन लैपटॉप्स में ऐप्स कंपैटिबिलिटी का क्या हिसाब किताब है। स्टार्टिंग में कम ऐप्स थी, अब बहुत सारी एप्लीकेशंस नेटिवली सपोर्ट के साथ आती हैं। लाइक जितनी भी ऑफिस टास्क वाली एप्लीकेशन है like Slack, Notion, Office Studio या जितने भी आपके ब्राउजर्स वगैरह हो गए, एंड एडिटर्स के लिए फोटोशॉप एंड डाविंची रिजॉल्व तो नेटिवली है ही, एंड प्रीमियर प्रो का भी ओपन बीटा आ चुका है, तो स्टेबल रिलीज भी बहुत जल्द मिल जाएगी। एंड डेफिनेटली जितने ज्यादा यूजर्स बढ़ेंगे आपको और एप्लीकेशन मिल जाएगी। और ऐसा नहीं है विंडोज वाली एप्लीकेशन आप इसमें चला नहीं सकते, विंडोज वाला ही लैपटॉप है तो ईएक्सी फाइल चल जाएगी, प्रिज्म एमुलेशन लेयर के थ्रू चलती है, सारी एप्लीकेशन आप चला पाते हो। बस जो नेटिव वाली है वो ज्यादा एफिशिएंटली चलती है, वरना प्रिज्म एमुलेशन के थ्रू तो सब चली जाता है। तो ये तो होगी स्नैपड्रैगन लैपटॉप की पूरी ओवरऑल बातचीत। अगर आपको समझ नहीं आ रहा था कौन सा लैपटॉप है, अब करते हैं डील्स की बात, जिसके अंदर सबसे पहले है एसूस की वीवोबुक 14। सारी स्पेक्स आपके सामने स्क्रीन पे आ रही हैं। सारे ही लैपटॉप्स के अंदर आपको 16 GB LPDDR5X RAM मिल जाएगी एंड 512 GB storage minimum है। और डिस्प्ले इस लैपटॉप के अंदर बेसिक है विद 300 निट्स की ब्राइटनेस और 50 वाट आवर की बैटरी है। All day long battery backup आराम से, अगर हल्का फुल्का यूज करते हो तो एक दिन से ज्यादा बैटरी बैकअप भी आप निकाल सकते हो। और भाई डिस्काउंट बहुत जबरदस्त, 57,990 का आया था लैपटॉप ये, इस सेल में 51,990 का मिलेगा। ये कोई ऑफर वगैरह के साथ नहीं है, ये लिस्टेड प्राइसिंग है। लिंक्स वगैरह सारे मैं दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में या प्रोडक्ट टैग कर दूंगा। अगर आप कोई भी एड फ्री वगैरह ब्राउजर extension वगैरह लगा रखा ना तो आपको टैग्ड प्रोडक्ट नहीं दिखेंगे, तो आप एक नॉर्मल से ब्राउजर में देखना, हमारा भी नुकसान मत कराओ। <laughs> और उसके ऊपर 12,000 का बैंक ऑफर अलग से, तो इफेक्टिव प्राइसिंग 39,990 आपको मिल जाएगी। और साथ में 9 मंथ्स की नो कॉस्ट ईएमआई भी है और अप टू 15,000 का एक्सचेंज ऑफर भी है इसके ऊपर। तो कुछ अगर आपको एक्सचेंज वगैरह में देना हो भाई अच्छा डिस्काउंट ले सकते हो। और अगला जो लैपटॉप है Asus VivoBook S14 है, इसकी भी स्पेक्स वगैरह आप सारी स्क्रीन पे देख सकते हो, सब कुछ ऑलमोस्ट सिमिलर मिलेगा, लेकिन इसके अंदर दो चीजें बेटर है। एक तो डिस्प्ले 100% sRGB वाली डिस्प्ले है और साथ में 70 वाट आवर बैटरी है। एक या डेढ़ दिन से ऊपर का बैकअप आप निकाल सकते हो डिपेंडिंग अपॉन your usage. वैसे अगर आपको डेप्थ में जानना है ना बैटरी बैकअप वगैरह कैसा है कैसा नहीं है, हमने आवर्स के हिसाब से टेस्ट कर रखा है, तो डेडिकेटेड रिव्यूज हैं सबके चैनल पे, तो आप जाके वो भी चेक कर सकते हो। और ये नॉर्मली 65 68,000 का था, इस सेल में 58,990 का मिल रहा है और 13,000 का बैंक ऑफर भी है, 45,990 तक आप इसको ले सकते हो। और उसके ऊपर नो कॉस्ट ईएमआई और एक्सचेंज ऑफर अप टू 15,000 का तो है ही। और Lenovo IdeaPad Slim 3 पे भी डील है, स्पेक्स सारी आप स्क्रीन पे चेक कर सकते हो, ऑलमोस्ट सिमिलर स्पेसिफिकेशन है, डिस्प्ले के अंदर भी बेसिक है। ये बिल्कुल सेम वीवोबुक 14 वाली ही स्पेक्स हैं। अगर आप Asus के लिए नहीं जाना चाहते, Lenovo के लिए जाना है तो ये वाला ऑप्शन है। एंड ये इनिशियली 65 68,000 का था, इस सेल में 59,990 का मिल जाएगा। 5,000 का बैंक ऑफर भी है, 54,990 का, और 9 मंथ्स की नो कॉस्ट ईएमआई और अप टू 15,000 का एक्सचेंज अलग से। तो मतलब काफी अच्छे प्राइस पे लैपटॉप्स आपको डिस्काउंट पे मिल रहे हैं। और Samsung Galaxy Book 4 Edge के ऊपर भी अच्छा खासा डिस्काउंट है। इसकी मेरे को बहुत डिमांड मिल रही थी कमेंट सेक्शन पे कि भाई कैसा है कैसा नहीं है, जिस हिसाब से प्राइसिंग है डेफिनेटली कंसिडरेबल चॉइस है। स्पेक्स सारी स्क्रीन पे आप देख सकते हो, ऑलमोस्ट सिमिलर स्पेक्स मिलेंगी। इसकी बैटरी कैपेसिटी अच्छी है 61.2 वाट आवर, और ये 60 61,000 का था पहले, सेल में आप 58,990 का ले सकते हो, 9,000 का बैंक ऑफर है इस पे, तो इफेक्टिव प्राइसिंग 49,990 तक मिल जाएगी और 9 मंथ्स की नो कॉस्ट ईएमआई और अप टू 15,000 का एक्सचेंज ऑफर भी है। कुछ एक्सचेंज में देना तो अलग बात है। एंड ये भी एक कंसिडरेबल चॉइस बन सकती है। इसका रिव्यू नहीं है चैनल पे, अगर आपको रिव्यू देखना तो और मिल जाएंगे यूट्यूब वगैरह पे, बट ये भी एक कंसिडरेबल डिवाइस है। एंड अगर आपको 14 या 15 इंचेस का लैपटॉप नहीं चाहिए, 16 इंचेस का लैपटॉप लेना है तो Asus VivoBook S16 आप चेक कर सकते हो। स्पेक्स सारी मैं स्क्रीन पर डाल देता हूं, सेम स्नैपड्रैगन एक्स प्रोसेसर है, बट ये लैपटॉप बेटर इसलिए है इसके अंदर ओएलईडी डिस्प्ले है। आपका मेन मोटिव मल्टीमीडिया वगैरह देखना है, आपको ज्यादा अच्छी डिस्प्ले चाहिए, बढ़िया पंची कलर चाहिए एंड अच्छा कलर गैमेट और अच्छी ब्राइटनेस भी। एंड बड़ा लैपटॉप है तो उसमें 70 वाट आवर की बैटरी है, तो बैटरी बैकअप बहुत अच्छा आपको मिलेगा इसके अंदर। एंड ये ना 70 72,000 का था, अभी सेल में आपको 63,990 का मिलेगा और इस पे 14,000 का बैंक ऑफर है, तो इफेक्टिव प्राइसिंग 49,990 तक। बाकी नाइन मंथ्स की no cost EMI in case you want और अप टू 15,000 का बैंक ऑफर अलग से। अब अगर आपको स्नैपड्रैगन एक्स प्लस के लिए जाना है तो एक डील है मेरे पास। ये बेसिकली ना एक्स से ऊपर आता है, फिर इससे ऊपर एक्स एलीट आता है, वो तो बहुत महंगे हो जाता है। एंड जो टेक्निकल डिफरेंस है वो स्क्रीन पर आ रहा होगा। मेजरली सिर्फ मैक्स मल्टी कोर फ्रीक्वेंसी का हमारे को डिफरेंस मिलता है और सिनेबेंच की परफॉर्मेंस में भी हमारे को माइनर सा डिफरेंस इसके अंदर मिलता है। This is IdeaPad Slim 5, इसका रिव्यू है हमारे चैनल पे, अगर देखना हो तो आप देख सकते हो। बाकी सारी स्पेक्स मैं स्क्रीन पे डाल दूंगा। बाकी इसके अंदर एसएसडी जो है वो वन टीबी आपको मिलती है और डिस्प्ले लेनोवो के लैपटॉप्स में हमारे को हंड्रेड परसेंट एसआरजीबी मिलती है जो इसके अंदर आपको मिलेगी। साथ में बैटरी 57 वाट आ रही है, मतलब एक दिन का बैकअप आप आराम से निकाल सकते हो। और ये लैपटॉप जब लॉन्च हुआ था तब 90,000 का था, फिर ये 68,000 के आसपास आ गया था। अभी सेल में 63,900 का चल रहा है। इसके ऊपर 4,000 का बैंक ऑफर अलग से है। 59,900 तक आप इसको ले सकते हो, इफेक्टिव प्राइसिंग जो है। बाकी नाइन मंथ्स की no cost EMI and up to 15,000 का एक्सचेंज ऑफर अलग से। ये सब स्नैपड्रैगन वाले लैपटॉप्स की डील है, इनके लैपटॉप्स के रिव्यूज आप चेक कर लेना एक एक करके, अगर आपको कोई भी बाय करने का मन करता है। हमने काफी सारे रिव्यू कर रखे हैं और उनके अंदर इन डेप्थ बातचीत कर रखी है। एंड अल्टीमेटली अगर मैं आपको बताऊं, ये ऑफिस यूजर्स एंड स्टूडेंट्स को टारगेट करते हैं जिनका काम मल्टीमीडिया वाला है, डे टू डे टास्क करते हैं, ज्यादा बैटरी बैकअप चाहिए, वो सब यूजर्स इनको कंसिडर कर सकते हैं। सारे लिंक्स मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा और प्रोडक्ट टैग भी कर दूंगा in case you want to buy a Snapdragon laptop, आप चेक कर सकते हो। और इस सेल में आपने क्या क्या बाय किया वो भी बता सकते हो कमेंट सेक्शन में। वीडियो पसंद आई तो लाइक मार सकते हो, पहली बार सब्सक्राइब। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तक के लिए बाय।